Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं bones के बारे में। तो यहाँ पर हम जानेंगे कितने टाइप्स की बोन होती हैं और यहाँ पर टोटल बोन कितनी है, ठीक है। एवरेज अडल्ट जो टोटल बोन वो कितनी होती हैं, कौन कौन सी bones होती हैं और कहाँ पर प्रेजेंट होती हैं, कौन से बॉडी पार्ट्स में कौन सी बोन होती है, वो सभी यानी कि bones के बारे में हम पूरा टॉपिक यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो हमारा टॉपिक रहेगा आज Types Of Bones. तो एक अडल्ट में जो एवरेज bones होती हैं, यानी कि एक अडल्ट में total bones होती हैं 206, यानी कि 206 bones होती हैं। और कितने टाइप्स की होती हैं? Long bones, short bones, flat bone, sesamoid bone and irregular bones. Long bone जो होती है वो 90 होती है, यानी कि 90 लॉन्ग bones होती है हमारी बॉडी के अंदर। शॉर्ट bones यानी कि जो छोटी bones होती हैं वो 28 होती हैं और फ्लैट bones होती है वो 36 यानी कि 36 bones होती हैं। और सिस्मॉइड bones हो, जो होती हैं वो 4 बोन यानी कि 4 bones होती है और इरेगुलर bones जो है वो 48 bones होती हैं। तो इन सभी को मिलाकर टोटल जो हमारी bones बन रही है वो है 206 यानी कि 206 हमारी टोटल एवरेज bones है। तो सबसे पहले हम लॉन्ग bones देखते हैं कि हमारे बॉडी पार्ट्स में कौन-कौन से बॉडी पार्ट्स में लॉन्ग bones जो है वो प्रेजेंट होती हैं। तो यहाँ पर देखिए आप एक आपको स्ट्रक्चर दिखेगा, यहाँ पर एक इमेज है, स्केलेटन की इमेज है। यहाँ पर जो रेड कलर से सर्कल बने हुए हैं ये यहाँ पर हमारी रेड बोन जो है वो प्रेजेंट होती है। इमेज देखिए आपके लेफ्ट साइड में एक स्केलेटन पूरा इमेज बना हुआ है। तो ये हमारा बॉडी का स्ट्रक्चर है, इनसाइड स्ट्रक्चर है ये, यानी कि हमारे पूरे जहाँ पर bones प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, ये पूरा स्ट्रक्चर है। और जो रेड सर्कल किया हुआ है, रेड कलर के जो गोले डाले हुए हैं, यहाँ पर हमारी रेड bones प्रेजेंट होती हैं, सॉरी लॉन्ग bones प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। लॉन्ग मीन्स लिम्स या फिर लॉन्ग हम कैल्विकल भी बोलते हैं इसके, ठीक है। अब अपर एक्सट्रीमिटी में कहाँ कहाँ पर हमारे जो लॉन्ग bones है वो प्रेजेंट होती हैं। अपर एक्सट्रीमिटी यानी कि आपके जो आर्म्स हैं, ठीक है, ये हमारे अपर एक्सट्रीमिटी होती हैं। अपर एक्सट्रीमिटी में हमारे ह्यूमरस बोन होंगी 2, यानी कि जो आर्म्स होती हैं, जो हमारे बाजू हैं, यहाँ पर हमारी लॉन्ग bones होती हैं, दो बाजू होती हैं तो दो लॉन्ग bones हो गई। रेडियस है, ठीक है, फोर आर्म है। अल्ना 2 bones होती हैं, यानी कि फोर आर्म बोलते हैं जिसे हम। मेटाकार्पल्स यानी कि हैंड, जो हमारी उंगलियां होती हैं, ठीक है, हैंड्स की जो बोन है मेटाकार्पल्स वो हैं, या फिर फ्लिंजेस जो हमारी फिंगर्स है, 28 फिंगर्स की जो फ्लिंजेस हैं, ठीक है, जो हमारी उंगलियों के जो bones होती हैं, ठीक है, वो हैं। और मेटाकार्पल हमारे पूरे हैंड की जो हथेली होती है वो वाली bones होती हैं। तो यहाँ पर ह्यूमरस हमारी 2 bones है, रेडियस 2, अल्ना 2 bones हैं, मेटाकार्पल 10 bones हैं, फ्लिंजेस 28 bones हैं, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा लोअर एक्सट्रीमिटी। लोअर एक्सट्रीमिटी में हमारे आते हैं लेग्स, ठीक है।
लेग्स में हमारे फीमर जो टू bones हैं, ठीक है, अपर लेग, यहाँ पर आप इमेज देखेंगे नीचे सर्कल में जो फीमर है वो टू bones हैं यहाँ पर, ठीक है, यानी कि अपर लेग की। टीबिया यानी कि लोअर लेग है, टू है, फीबिया टू है, मेटा मेटाटार्सल यानी कि टेन है और फ्लिंजेस यानी कि ट्वेंटी एट। मेटाटार्सल जो हमारे पैर की जो हथेली कह लीजिए, जैसे हमारे हाथों की हथेली ऐसे ही जो पंजा होता है हमारा, ठीक है, पैरों का, उसे हम मेटाकार्पल्स, जहाँ यहाँ बोन जो हमारी उंगलियों से जुड़ी होती हैं ये टेन होती हैं, और फ्लिंजेस यानी कि जो हमारे पैरों की उंगलियाँ होती है, टोज़ होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारे लोअर एक्सट्रीमिटी की bones है। फीमर टू है, टीबिया टू है, फीबिया भी टू है, मेटाटार्सल टेन है और फ्लिंजेस भी ट्वेंटी एट है। एंड कैल्विकल बोन आ जाती है एक हमारी, सॉरी टू कैल्विकल bones आ जाती हैं। तो ये टोटल हो जाती है हमारी नाइन्टी बोन लॉन्ग bones, ठीक है। तो लॉन्ग bones है हमारी नाइन्टीज़ यानी कि नब्बे लॉन्ग bones हैं। नेक्स्ट आता है हमारा शॉर्ट bones. उसके बाद आता है शॉर्ट bones. शॉर्ट bones में स्प्रेन यानी कि रिस्ट और एंकल की bones हमारी आती हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कार्पल्स यानी कि रिस्ट की जो हमारी बोन होती हैं, यहाँ पर भी यहाँ पर एक स्केलेटन बना हुआ है जो रेड सर्कल में लाल रंग के गोले में है। यहाँ पर हमारी जो शॉर्ट bones जो हैं वो प्रेजेंट होती हैं। फर्स्ट आता है हमारा स्केफॉइड बोन, टू bones होंगी, ल्यूनेट टू bones होंगी, टर्नी टर्नक्विट्रम टू bones है, हेमिट की टू bones है एंड कैपिटेट की टू bones होंगी। एंड नेक्स्ट आती है हमारी ट्रिपजॉइड टू bones हैं, ट्रिपजियम टू bones हैं, ठीक है। और सिस्मोइड बोन भी इसमें आ सकती है, not included, इसमें इंक्लूड काउंट नहीं करते हैं, लेकिन टार्सल एंकल bones होगी, ठीक है, यानी कि टार्सल में कौन सी जो हमारी एंकल्स बोन है वो आएंगी। Then आता है हमारा टेलस, टेलस की टू bones हैं, नेविकुलर की टू bones होंगी, क्यूबॉइड की टू bones हैं एंड कैल्केनस टू बोन है, मीडियल क्यूनी क्यूनिफॉर्म्स में टू bones हैं, इंटरमीडिएट क्यूनिफॉर्म्स में टू bones हैं एंड लेटरल क्यूनी या फिर यूनिफॉर्म भी हम इसे बोलते हैं, तो ये भी टू bones होती हैं। तो ये total twenty eight shorts bone है, ठीक है, अट्ठाईस हमारी शॉर्ट्स बोन बन जाती हैं, ठीक है। सभी बॉडी पार्ट्स को आप इमेज के साथ जो है कंपेयर करके फिर आप आपको पता चल जाएगा कि कहाँ कहाँ पर हमारी शॉर्ट्स बोन जो है वो प्रेजेंट होती हैं। नेक्स्ट आता है हमारा फ्लैट बोन, ठीक है, फ्लैट यानी कि फोर्ट। तो यहाँ पर स्केलेटन इमेज देखिए यहाँ पर और सर्कल में देखिए कहाँ कहाँ पर हमारी फ्लैट बोन जो है वो प्रेजेंट है। तो फर्स्ट आता है हमारा स्टर्नम। स्टर्नम आप देखेंगे जो हमारे चेस्ट के मिडल में होता है वो स्टर्नम की एक ही बोन होती है, ठीक है, इसे हम ब्रेस्ट बोन भी बोलते हैं। Then आते हैं हमारे रिब्स यानी कि रिब किए जाता है, इसमें ट्वेंटी फोर bones होती है। जैसे कि अभी प्रीवियस वीडियो में ही मैंने आपके साथ रिब्स की पूरी जो bones होती हैं, कौन कौन सी बोन होती हैं, कितनी bones होती हैं, सभी मैंने डिस्कस किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, रिब्स के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट आता है हमारा स्कल, ठीक है, स्कल में भी स्कल की कौन कौन सी bones होती हैं। स्कल में फ्रंटल बोन आ जाएगी, एक फ्रंटल बोन होगी, दो पेरिटल बोन होगी, वन ऑसिपिटल बोन बोन होगी और दो नेज़ल बोन है एंड दो लेक्रिमल bones हैं एंड वन वूमर बोन है एंड टू स्केपुला होगा, ठीक है, यानी कि शोल्डर ब्लेड्स होंगे। तो जो हमारे फ्लैट bones हैं वो थर्टी सिक्स जो है टोटल हमारी फ्लैट bones हैं। नेक्स्ट आ जाता है हमारे इरेगुलर बोन, ठीक है, जो इरेगुलर यानी कि कोई एक प्रॉपर शेप नहीं होती है, इरेगुलर bones होती हैं। तो इसमें आ जाती है हमारी फोर्टी एट, इसमें हमारी अड़तालीस total bones आते हैं इरेगुलर बोन में। देख लेते हैं कौन कौन सी इसमें इरेगुलर bones हैं। फर्स्ट आता है इसमें hip bone. Hip bone two bones होती हैं, वर्टिब्रल कॉलम में होंगी। वर्टिब्रल कॉलम के अंदर भी bones आती हैं, जैसे कि सर्विकल सेवन है, थोरेसिक ट्वेल्व है, लंबर फाइव है एंड सेक्रम वन है, कॉकिक्स वन है एंड हॉइट बोन भी वन है। उसके बाद स्कल के अंदर, स्कल के अंदर bones काफ़ी सारी बोन आ जाएंगी। स्कल में टेम्पोरल बोन है, इथमोइड बोन है, स्फिनॉइड बोन है, जाइगोमेटिक बोन है, मैक्सिला है, मैंडिबल है एंड इंफीरियर नेजल कॉक्लिया है एंड प्लेटिन है। उसके बाद ईयर ऑसिकल्स, ईयर ऑसिकल्स में तो ईयर ऑसिकल्स में मेलस टू bones है, इंसस टू बोन है एंड स्टेप्स जो है वो टू bones हैं। तो टोटल यहाँ पर फोर्टी एट इरेगुलर bones हो जाती हैं। इसके बाद हमारा लास्ट आता है सिस्मोइड bones. सिस्मोइड bones में टोटल फोर bones होती हैं। सिस्मोइड यानी कि सीसम सीड, यानी कि बिल्कुल पी शेप की जो bones होती हैं, बहुत ही स्मॉल शेप की bones होती हैं। यहाँ पर आप इमेज देखिए, इमेज में आप देखेंगे यहाँ पर जो हमारे पटेला है, यानी कि जो घुटने में जो bones होती हैं, ठीक है, छोटी होती हैं, पी शेप में होती हैं, तो नी कैप जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, उसमें जो bones होती है सिस्मोइड बोन हम उसे बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये टोटल फोर bones होती हैं। फर्स्ट आती है इसमें पिसीफॉर्म, ठीक है, कार्पल bones है जो कि हमारे यहाँ पर हैंड में होती है कार्पल bones. एंड नेक्स्ट आता है हमारा पटेला। पटेला की भी टू बोन है जिसे हम नी कैप भी बोलते हैं। तो टोटल होती हैं ये फोर bones. तो ये है हमारा पूरा टॉपिक्स bones के बारे में, कहाँ पर कितनी bones हैं, कौन-कौन से बॉडी पार्ट्स में कौन सी बोन है। तो टोटल हमारा जो दो सौ छः बोन है वो हमने कवर की हैं। तो I hope ये पूरा टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। I hope ये आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगी। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.